Hello guys, welcome to our YouTube channel study with Aim. आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ वीडियो 2016 का Previous Year Question Papers, जो आपके आगामी वीडियो एग्ज़ाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल है। तो आप सभी लोग हमारी इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर देखें। वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with Aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें, ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। अराउंड 5.6 के यहाँ पे सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं। सुबह 10 बजे और शाम 8 बजे यहाँ पे क्विज का आयोजन भी कराया जाता है। इसके अलावा अदर important updates PDFs यहीं पे शेयर की जाती हैं। लिंक आपको उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बढ़ते हैं आज की वीडियो की ओर। देखिए, इस क्वेश्चन पेपर में पहला क्वेश्चन था, निम्नलिखित वर्णों में से पंचम अक्षर है। इनमें से पंचम अक्षर है आपका ऑप्शन डी, म जो है ये आपका पंचम अक्षर है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा संयुक्त व्यंजन है? संयुक्त व्यंजन है आपका ज्ञ। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, हिमालय से गंगा निकलती है, वाक्य में कौन सा कारक प्रयुक्त है? इस वाक्य में प्रयुक्त कारक है आपका अपादान कारक। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, हिन हिनाना शब्द है। हिन हिनाना शब्द में है क्रिया विशेषण। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, योगाभ्यास में कौन सी संधि है? योगाभ्यास में दीर्घ संधि है आपकी। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नांकित शब्दों में से किस शब्द की वर्तनी शुद्ध है? शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है आपका अतिथि। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, शिरीष के फूल किसकी रचना है? शिरीष के फूल जो है ये रचना है आपके हाजरी प्रसाद द्विवेदी की। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द आसमान का पर्यायवाची है? देखिए, आसमान का जो पर्यायवाची शब्द है ये है आपका गगन। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से अनाथ शब्द का विलोम है। अनाथ शब्द का विलोम है आपका सनाथ। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला देखिए, जो बनावटी हो वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा। जो बनावटी हो वाक्यांश के लिए एक शब्द होता है कृत्रिम। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला देखिए, अपना उल्लू सीधा करना मुहावरे का अर्थ है। अपना उल्लू सीधा करना मुहावरे का अर्थ है अपना मतलब निकालना। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, एक तवे की रोटी क्या छोटी क्या मोटी लोकोक्ति का तात्पर्य है। एक तवे की रोटी क्या छोटी क्या मोटी लोकोक्ति का तात्पर्य है सभी एक समान। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी बोली उत्तराखंड की नहीं है? उत्तराखंड की बोली नहीं है यहाँ भोजपुरी बोली। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, रानी केतकी की कहानी के रचयिता हैं। रानी केतकी कहानी के रचयिता हैं इंशा अल्लाह खां। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला देखिए, साधु का स्त्रीलिंग है। साधु का स्त्रीलिंग है आपका साध्वी। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, उत्तराखंड का आंचलिक कथाकार किसे माना जाता है? उत्तरा उत्तराखंड का आंचलिक कथाकार जो है ये माना जाता है आपके शैलेश मटियानी को। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। देखिए, कथाशिल्पी, उपन्यासकार, प्रखर चिंतक और विचारक श्री शैलेश मटियानी का जन्म 1931 ईस्वी को, ध्यान दें 1931 ईस्वी को कुमाऊं में हुआ था। इन्होंने विकल्प पत्रिका के साथ साथ विकल्प प्रकाशन आरंभ कर अपनी रचनाओं का स्वयं प्रकाशन किया। इसके अलावा देखिए, सांस्कृतिक पत्रिका जनपक्ष का भी इन्होंने संपादन एवं प्रकाशन किया। इन्होंने 25 उपन्यासों, 19 कहानी संग्रहों और 10 वैचारिक लेख संग्रहों तथा एक दर्जन से अधिक बालोपयोगी पुस्तकों का सृजन किया। और 2001 में, ध्यान दें 2001 में इनका देहांत हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए, इनमें से कौन सी भाषा संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल नहीं है? संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल भाषा नहीं है आपकी राजस्थानी भाषा। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। देखिए, संविधान के आठवीं अनुसूची में 22 भाषाओं का उल्लेख किया गया है, ये आप ध्यान रखेंगे। देखिए, जिसमें हिंदी, नेपाली और गुजराती इनको तो शामिल किया गया है, लेकिन जो राज, राजस्थानी भाषा है ये इसमें सम्मिलित नहीं है, तो ये सारी चीज़ें ध्यान रखें आप। अगला क्वेश्चन देखिए, सुमित्रा नंदन पंत को उनकी किस रचना पर ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ? देखिए, सुमित्रा नंदन पंत को चिदम्बरा रचना के लिए भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। ग्राम्या व युगवाणी जो है पंत जी की प्रगतिवादी रचनाएं हैं, ये भी आप ध्यान रखें। शिल्पी, रजत सीगर, उत्तरा, वाणी, पतझर नवचेतनावादी काव्य हैं इनके। और छायावादी काव्य रचनाओं की अगर हम बात करें तो वीणा, ग्रंथि, पल्लव, गुंजन और ज्योत्सना इनके छायावादी काव्य रचनाएं हैं। ये सारी चीज़ें ध्यान रखें, कभी-कभी रचनाएं ये पूछ लेता है आयोग। सुमित्रा नंदन पंत जो हैं ये हिंदी साहित्य के छायावादी युग के कवि है। उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में, ध्यान दें उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में इन्हें चिदम्बरा के लिए साहित्य का प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला और दो हज़ार पंद्रह में सुमित्रा नंदन पंत के नाम पर डाक टिकट जारी किया गया। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका, उपमा अलंकार किस अलंकार का उपभेद है? उपमा अलंकार जो है ये आपके अर्थालंकार का भेद है। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, चौपाई छंद के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? चौपाई छंद के प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं होती हैं। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, असंगत शब्द चुनिए। इसमें से असंगत शब्द चुनना है तो असंगत शब्द जो है ये आपका पंच है। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, इंसुलिन हार्मोन निम्न द्वारा स्रावित होता है। इंसुलिन हार्मोन जो है ये आपके अग्नाशयी यानी पैंक्रियाज से स्रावित होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, रिक्त स्थान भरें। रिक्त स्थान भरना है तो देखिए यहाँ पे रिक्त स्थान पे आएगा आपका थर्टी सिक्स। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में लुप्त अक्षर होगा। इसमें से लुप्त अक्षर है आपका के। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, चित्र में प्रश्नवाचक चिन्ह स्थान पर कौन सा अंक आएगा? प्रश्नवाचक चिन्ह जो है इसके स्थान पर आ रहा है आपका दो। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, एक परीक्षा में आभा ने रिया से ज़्यादा अंक पाए और राहुल ने आभा से कम अंक प्राप्त किए, तो सबसे कम अंक किसने पाए? सबसे कम अंक जो है ये आपके पाए हैं, जानकारी पर्याप्त नहीं है, तो इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर है ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन देखिए, यदि m का अर्थ प्लस n का अर्थ माइनस और p का अर्थ इंटू हो तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका फाइव। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है, तीन के प्रथम पांच गुणकों का योग होता है। तीन के प्रथम पांच गुणकों का योग होता है आपका पैंतालीस। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, सुनीता एक घंटे में 2700 शब्द टाइप करती है, 2700 शब्द टाइप कर सकती है। तीन मिनट में वह कितने शब्द टाइप करेगी? तीन मिनट में वह 135 शब्द टाइप करेगी। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला देखिए, 25 छात्रों की औसत आयु 17 वर्ष है। यदि इसमें हम अध्यापक की आयु भी जोड़ दें तो यह औसत एक वर्ष बढ़ जाता है, तो अध्यापक की उम्र कितने वर्ष होगी? अध्यापक की उम्र होगी आपके तैतालीस वर्ष। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर है। गाइस वीडियो पसंद आ रही तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लें। चैनल पे नए हैं तो हमारे YouTube channel study with aim को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब जरूर कर लें। अगला देखिए, एक कटोरे में 400 अंडे हैं, इनमें से आठ दर्जन सड़ गए हैं। कटोरे में सही अंडों का प्रतिशत निकालिए। तो कटोरे में जो सही अंडे हैं इनका प्रतिशत है आपका 76 प्रतिशत। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला देखिए, निम्न में से कौन मौलिक मात्रा है? मौलिक मात्रा है आपका लंबाई। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है, किस ताल को भाई बहन का ताल कहा जाता है? भाई बहन का जो ताल कहा जाता है ये कहा जाता है आपके मासर ताल को। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर है। देखिए, सहस्त्र झील से कुछ दूरी पर बाल गंगा घाटी में स्थित मासर ताल जो है ये दो कटोरे नुमा तालों से निर्मित है। ये दोनों ताल भाई बहन बहनों के ताल कहे जाते हैं। इस झील के चारों तरफ घने वृक्ष और बुग्याल स्थित हैं, ये आप ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन देखिए, तीन अलग अलग चौराहों पर ट्रैफिक की बत्तियां क्रमशः प्रत्येक 48 सेकेंड, बहत्तर सेकेंड तथा 108 सेकेंड पर बदलती है। यदि वे सुबह सात बजे एक साथ बदलती हैं तो इसके पश्चात वे फिर एक साथ कब बदलेंगी? तो फिर ये दोबारा एक साथ बदलेंगी आपके सात मिनट बारह सेकेंड पर। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, दिए गए विकल्पों में से संबंधित शब्द चुनिए। देखिए, बिस्मिल्लाह खान जो है ये आपके सहनाई से संबंधित हैं और जो रविशंकर हैं, रविशंकर हैं आपके सितार से संबंधित। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, यदि मार्च का code L Z Q B G हो तो अप्रैल का कोड क्या होगा? तो अप्रैल का कोड होगा आपका Z O Q H K. Option A आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, लुधियाना को प्रत्येक चार घंटे में एक बस जाती है। बस के लुधियाना रवाना होने के 20 मिनट पश्चात इसकी घोषणा की जाती है। अगली बस साढ़े चार यानी फोर थर्टी पी एम पर जाएगी, तो इसकी घोषणा किस समय की जाएगी? इस इसकी घोषणा की जाएगी आपके बारह बजकर पचास मिनट पर। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका, एक अस्सी पैरों वाले भैंसों के झुंड में आधी भैंसों का एक सींग था एवं शेष आधी के दो सींग थे, तो इस झुंड में कुल कितने सींग थे? इस झुंड में कुल सींगों की संख्या थी आपके थर्टी। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित श्रेणी में अगला अक्षर कौन सा होगा? देखिए इसमें से अगला अक्षर होगा आपका, जो श्रेणी दी है यहाँ पे अगला अक्षर हो जाएगा आपका एच। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, एक मैदान की लंबाई 90 मीटर तथा चौड़ाई 70 मीटर है। एक व्यक्ति उसके किनारे पर 4 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलता है, उसे पाँच चक्कर लगाने में कितना समय लगेगा? देखिए इसे पाँच चक्कर लगाने में 24 मिनट लगेंगे। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। पर्यावरण दिवस मनाया जाता है आपके पाँच जून को। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना हुई। विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना हुई आपके उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में। अगर आपसे बाय डेट पूछ दिया जाता है तो सात अप्रैल, सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना हुई। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रकाश वर्ष इकाई है। प्रकाश वर्ष जो है, प्रकाश वर्ष इकाई है आपकी दूरी की। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, भारी जल का रासायनिक सूत्र क्या है? भारी जल का रासायनिक सूत्र होता है आपका डी टू ओ यानी ड्यूटेरियम ऑक्साइड। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका, वर्तमान में भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त हैं। देखिए ये 2016 का पेपर है, वर्तमान में पूछा जाता है तो आपके वर्तमान में है आपके सुशील चंद्रा। वर्तमान में भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त हैं सुशील चंद्रा। अगला क्वेश्चन देखिए, सूचना का अधिकार अधिनियम पारित किया गया। सूचना का अधिकार अधिनियम जो है ये पारित किया गया आपके 2005 में। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। गाइस वीडियो पसंद आ रही तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लें। चैनल पर नए हैं तो हमारे YouTube channel study with aim को ज़्यादा से ज़्यादा आपको सब्सक्राइब कर लेना है। देखिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिए। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है, भूकंप अंकन किया जाता है। भूकंप अंकन अंकन किया जाता है आपके सिस्मोग्राफ से। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2015 के लिए रैमन मैग्सेसे पुरस्कार किसको प्रदान किया गया? 2015 में रैमन मैग्सेसे पुरस्कार जो है ये आपके अंशु गुप्ता और संजीव चतुर्वेदी दोनों को प्रदान किया गया है। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, ए तथा बी दोनों। अगला क्वेश्चन देखिए, तिहत्तरवां संविधान संशोधन संबंधित है। तिहत्तरवां संविधान संशोधन जो है ये संबंधित है आपके पंचायती राज व्यवस्था से। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला देखिए, नॉर्मन बोरलॉग पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? नॉर्मन बोरलॉग पुरस्कार जो है ये आपके कृषि के क्षेत्र में दिया जाता है। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, यूआरएल का पूर्ण रूप है। यूआरएल का पूर्ण रूप होता है uniform resource locator. Option C आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला देखिए, निम्न में से कौन सा समूह कंप्यूटर के केवल इनपुट डिवाइस से संबंधित है? कंप्यूटर के केवल इनपुट डिवाइस से संबंधित समूह है आपका माउस, कीबोर्ड और स्कैनर। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, एमएस पावर पॉइंट में स्लाइड को प्रारंभ करने के लिए कौन सी कुंजी या कुंजी संयोजन दबाई जाती है? तो यहाँ पे दबाया जाता है एफ फाइव, एच एफ पाँच जो है आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला देखिए, ओ एस और I S की भाषा कहलाती है। ओ एस और I S की भाषा कहला, कहलाती है आपकी बाइनरी भाषा। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए गाइज, आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट भी करते रहना है आपका कौन सा आंसर जो है ये करेक्ट हो रहा है। इसके अलावा कुछ आपके करंट अफेयर्स जो हैं ये आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करने हैं। करंट अफेयर्स के जो क्वेश्चन हैं इससे आपको पता चल जाएगा कि आपकी कितनी तैयारी हो रही है। अगला देखिए, क्योटो प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? क्योटो प्रोटोकॉल संबंधित है आपके जलवायु परिवर्तन से। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, डेंगू बुखार किसके द्वारा होता है? डेंगू बुखार जो है ये आपके वायरस से होता है, विषाणु से हो जाएगा। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला देखिए, अर्जुन पुरस्कार किससे संबंधित है? अर्जुन पुरस्कार संबंधित है आपके खेलकूद से। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, स्वतंत्र भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? स्वतंत्र भारत के अंतिम गवर्नर जनरल थे आपके सी राजगोपालाचारी। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, उत्तराखंड में अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान स्थित है। उत्तराखंड में अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान स्थित है आपके ऋषिकेश में। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। देखिए, अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान यानी एम्स की जो स्थापना है ये आपके 2004 में ऋषिकेश में की गई, जिसने फरवरी 2014 से कार्य शुरू किया। ऋषिकेश देहरादून का एक उपनगर है, ये आप ध्यान रखें, जो कि गंगा व चंद्रभागा नदी के संगम पर स्थित है। केदारखंड में ऋषिकेश को कुब्जा मृग कहा गया है। ये सारी चीज़ें आप नोट डाउन जरूर कर लें, आपके आगामी एग्जाम में इंपॉर्टेंट है।
अगला देखिए, नैनी सैनी हवाई पट्टी परियोजना निम्न में से किस जनपद में स्थित है? नैनी सैनी हवाई पट्टी परियोजना जो है ये आपके पिथौरागढ़ जिले में स्थित है। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सेम मुखेम मंदिर है। सेम मुखेम मंदिर जो है ये आपके नागराज का है। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, उत्तराखंड की सबसे गहरी झील है। उत्तराखंड की सबसे गहरी झील है आपके नौकुचिया ताल झील। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, केदारनाथ में जल आपदा कब आई? केदारनाथ में जल आपदा आई है आपकी जून 2013 में। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, पिरान कलियर स्थित है। पिरान कलियर स्थित है आपके रुड़की के नज़दीक। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, विवेकानंद पर्वतीय कृषि अनुसंधान केंद्र की स्थापना निम्न में से किसने की थी? विवेकानंद पर्वतीय कृषि अनुसंधान केंद्र की जो स्थापना है ये आपके डॉक्टर बोसी सेन के द्वारा की गई थी। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। विवेकानंद पर्वतीय कृषि अनुसंधान शाला अल्मोड़ा में कटारमल के पास स्थित है। इसकी स्थापना 1924 ईस्वी में डॉक्टर बोसी सेन ने की थी। विवेकानंद पर्वतीय कृषि अनुसंधान शाला जो है भारतीय कृषि अनुसंधान पूसा की पर्वतीय इकाई है। इस अनुसंधान द्वारा खोजे गए मटर की किस्म बी एल जीरो थ्री और सोयाबीन की बी एल फाइव टू है, फिफ्टी टू है, बी एल फिफ्टी टू है, ये आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, उत्तराखंड के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत भाग पर्वतीय है? उत्तराखंड के कुल क्षेत्रफल का छियासी प्रतिशत भाग जो है ये आपका पर्वतीय है। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला देखिए, मैती आंदोलन के प्रणेता हैं। मैती आंदोलन के प्रणेता हैं आपके कल्याण सिंह रावत। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, उत्तराखंड राज्य की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना कौन सी है? उत्तराखंड राज्य की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना है आपकी टिहरी जल विद्युत परियोजना। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रीय रक्षा अकादमी यानी नेशनल डिफेंस एकेडमी कहाँ स्थित है? नेशनल डिफेंस एकेडमी जो है ये आपके खड़कवासला में स्थित है। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका, उच्चतम झरना कहाँ है? उच्चतम झरना स्थित है आपके वेनेजुएला में। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न राज्यों में से कौन सा अपनी आबादी के लिए सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज प्रदान करने वाला भारत का प्रथम राज्य हो गया है? तो ये राज्य है आपका कर्नाटक राज्य। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका उत्तराखंड की प्रसिद्ध परंपरागत आभूषण तिलहरी पहना जाता है। देखिए उत्तराखंड की महिलाओं का प्रसिद्ध परंपरागत आभूषण तिलहरी जो है ये आपके गले में पहना जाता है। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, निम्न में से कौन एक कुमाऊनी के लेखक नहीं है? कुमाऊनी के लेखक नहीं है आपके लीलाधर जगूड़ी। बाकी जो आपके गुमानी पंत, गौरा गौरीदत्त पांडे यानी गौरदा, शिवदत्त सती जो हैं ये आपके कुमाऊनी के लेखक हैं, लेकिन लीलाधर जगूड़ी ये नहीं है। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला देखिए, प्रसिद्ध जौलजीबी मेला निम्न में से किस जनपद में संपन्न होता है? जौलजीबी मेला जो है ये आपके लगता है पिथौरागढ़ जनपद में। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, कटारमल का प्रसिद्ध मंदिर निम्न में से किस देवता का है? कटारमल का प्रसिद्ध मंदिर जो है ये आपके सूर्य देवता का है। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। गाइज आपको अपने आंसर जो है ये कमेंट सेक्शन में ज़्यादा से ज़्यादा करना है। देखिए आप कमेंट नहीं करते हैं, आप सभी से रिक्वेस्ट रहेगा कि ज़्यादा से ज़्यादा आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करें कि आपको यहाँ पे आपके कौन सा आंसर जो है ये आपका करेक्ट है। अगला देखिए, 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड में महिला साक्षरता का प्रतिशत है। 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड में महिला साक्षरता का प्रतिशत है 70%। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला देखिए, केंद्रीय भवन अनुसंधान संस्थान उत्तराखंड में कहाँ स्थित है? केंद्रीय भवन अनुसंधान संस्थान उत्तराखंड में स्थित है आपके रुड़की में। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला देखिए, सुमेलित करना है, एक तरफ आपके राष्ट्रीय उद्यान दिए हैं, दूसरे तरफ दिए हैं जनपद। कौन सा राष्ट्रीय उद्यान किस जनपद में स्थित है ये आपको बताना है। देखिए आपका कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान जो है ये आपके नैनीताल में स्थित है। नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान है चमोली में। राजाजी राष्ट्रीय उद्यान है आपके देहरादून में और गोविंद राष्ट्रीय उद्यान है आपके उत्तर काशी में। तो इस हिसाब से आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, इसको भी सुमेलित करना है। वन्य जीव विहार दिए हैं एक तरफ, एक तरफ जनपद दिए हैं। केदारनाथ वन्य जीव विहार जो है ये आपका चमोली में है। अस्कोट वन्य जीव विहार है पिथौरागढ़ में। सोना नदी वन्य जीव विहार है आपके पौड़ी में और विंसर जो है वन्य जीव विहार ये है आपके अल्मोड़ा में। इस हिसाब से आपका राइट आंसर है ऑप्शन बी। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है, अल्मोड़ा में विवेकानंद कृषि अनुसंधान शाला के संस्थापक कौन थे? अल्मोड़ा में विवेकानंद कृषि अनुसंधान शाला के संस्थापक थे आपके बोसी सेन। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, नैनीताल की खोज किस ब्रिटिश यात्री ने की थी? नैनीताल की खोज की थी आपके पी बैरन ने 1841 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न फसलों पर विचार कीजिए। देखिए ये फसलें दी हैं आपकी चार फसलें, उपयुक्त में से कौन सी फसल खरीफ की फसल है? खरीफ की फसल की देखिए कपास, मूंगफली, मक्का जो है ये आपकी खरीफ की फसल है, लेकिन जो सरसों है ये आपकी रबी की फसल है, ये आपको ध्यान रखना है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका ऑप्शन बी। अगला देखिए, भारत का प्रथम कृषि विश्वविद्यालय है। भारत का प्रथम कृषि विश्वविद्यालय है आपका जीवी पंत विश्वविद्यालय पंतनगर। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, उत्तराखंड में कितने विकास खंड हैं? उत्तराखंड में विकास खंडों की संख्या है आपकी 95। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, उत्तराखंड की किस जिला पंचायत को राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? ये किया गया है आपके जिला पंचायत देहरादून को। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर है, जिला पंचायत देहरादून को राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, मौलाराम एक प्रसिद्ध चित्रकार थे। देखिए ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, निम्न तिथियों में से किस तिथि को उत्तराखंड में हिमालय दिवस मनाया जाता है? उत्तराखंड में हिमालय दिवस मनाया जाता है आपके 9 सितंबर को। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, गुप्ताओं द्वारा जारी किए गए चांदी के सिक्कों को कहा जाता है। गुप्ताओं द्वारा जारी किए गए चांदी के सिक्कों को कहा जाता है रूप का। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला देखिए, द्विआधारी अंक प्रणाली में 10 है। द्विआधारी अंक प्रणाली में 10 है आपका 2। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, कंपाइलर एक ऐसा सॉफ्टवेयर होता है जो परिवर्तित करता है। कंपाइलर एक ऐसा सॉफ्टवेयर होता है जो परिवर्तित करता है आपके उच्च स्तरीय भाषा से मशीनी भाषा में। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला देखिए, एक अगला है आपका, एक ग्राम पंचायत में कम से कम और अधिकतम वार्ड होते हैं। एक ग्राम पंचायत में कम से कम व अधिकतम वार्ड होते हैं पाँच से लेकर पंद्रह तक। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका, केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्री कौन है? देखिए ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है, इसका सही आंसर आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है। अगर आपको नहीं आता है तो वो तो भी आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है कि नहीं आता है, तो मैं आपको कमेंट के माध्यम से इसका आंसर बता दूंगी। देखिए आंसर इसलिए नहीं बता रही हूँ क्योंकि इससे आपको भी फ़ायदा होगा, आपको पता चल जाएगा कि आपको कितने क्वेश्चन आपको आ रहे हैं, यहाँ करंट अफेयर्स की कितनी तैयारी आपकी हो रही है। अगला देखिए, उत्तराखंड के ग्राम विकास एवं पंचायती राज मंत्री कौन है? इसका भी कमेंट आंसर जो है ये आपको कमेंट करके बताना है, नहीं आता है तो भी आपको कमेंट करके बताना है। अगला देखिए, मनरेगा में प्रतिवर्ष प्रति परिवार को कितने दिन का रोजगार दिया जाता है? मनरेगा में प्रतिवर्ष प्रति परिवार को रोजगार दिया जाता है आपके सौ दिनों का। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, मनरेगा के अंतर्गत कम से कम कितने प्रतिशत काम कृषि से संबंधित होना चाहिए? मनरेगा के अंतर्गत कम से कम साठ प्रतिशत साठ प्रतिशत काम जो है ये कृषि से संबंधित होना चाहिए। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, अगला है राष्ट्रीय ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज संस्थान कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज संस्थान जो है ये आपका स्थित है हैदराबाद में। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, इंदिरा अम्मा भोजनालय। देखिए गाइस, आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना है, जो भी आपके क्वेश्चन पूछे गए हैं वो आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना है। इससे आपको ये फ़ायदा होगा कि आपको पता चल जाएगा कितने करंट अफेयर्स आपके सही हो रहे, कितने क्वेश्चन आपको यहाँ पे, कैसी आपकी तैयारी चल रही है, ये मैं आप देखना चाहती हूँ। तो आपको कमेंट सेक्शन में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को कमेंट करना है। देखिए अगला है आपका इंदिरा अम्मा भोजनालय योजना कब प्रारंभ की गई? इंदिरा अम्मा भोजनालय योजना जो है ये प्रारंभ की गई है आपके 15 अगस्त 2015 को। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका किसान पेंशन योजना के अंतर्गत 60 वर्ष से अधिक आयु के किसान को कितनी पेंशन दी जाती है? तो किसान पेंशन योजना के अंतर्गत 60 वर्ष से अधिक आयु के किसान को आठ आठ सौ रुपये प्रति माह पेंशन के रूप में दी जाती है। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, 135 को 135 डिग्री को रेडियन में लिखोगे तो 135 डिग्री को अगर हम रेडियन में लिखेंगे तो हो जाएगा आपका थ्री पाई Upon four, three pi upon four. Option B आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन देखिए आज की वीडियो का, मनरेगा योजना में मजदूरों को मजदूरी का भुगतान किया जाता है। मनरेगा योजना में मजदूरों को मजदूरी का भुगतान किया जाता है बैंक खाते से। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। ओके गाइस, आज की वीडियो में इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड हमारे YouTube channel study with aim को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब जरूर कर लें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कीजिए। मिलते हैं एक नई इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।